अस्सलामुअलैकुम। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी chicken tangdi kabab जिसका नाम है Malai Chicken Tangdi Kabab. बहुत ही झटपट घर पर आसानी से बनती है, इनफैक्ट बाजार से ज़्यादा बेहतर बनती है घर पर। अच्छा, जो hari chutney है मैंने दही वाली बनाई है, बहुत ही लजीज जाती है इस वाली रेसिपी के साथ। उस दही वाली चटनी का लिंक भी डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है एक किलो तक की ड्रम स्टिक्स। सिर्फ जो टांग के पीस होते हैं उसे ड्रम स्टिक्स कहते हैं। उसकी चर्बी निकाल ली, दो तीन पानी से धो के नितारने दस पंद्रह मिनट के लिए मैंने छन्नी के ऊपर साइड पर रख दिया था। और हर एक टंगड़ी के ऊपर है ना, आप इस तरीके से दो दो तीन तीन स्लिट्स आगे और पीछे मार लें और अच्छे से पोंछ लें। और अब मैं एक प्याले के अंदर नमक डाल देती हूँ, एक छोटा चाय का चम्मच, और एक बड़ा नींबू का रस डाल दीजिए और एक छोटा चाय का चम्मच भरकर हरी मिर्ची डाल दीजिए। ये मैंने पीस लिया, आप चाहे कूट कर भी डाल सकते हैं। इसे मिक्स कर लीजिए। और ये जो चिकन के पीसेस है, ये जो tangdi kabab है, ये सारे डालते जाएं दो दो तीन तीन करके और इसे मिक्स करते जाएं। मकसद ये है कि बहुत अच्छे से मिक्स हो जाए ये हमारी ये जो मैरिनेशन के अंदर है। तो ये फर्स्ट मैरिनेशन है, इसे मिक्स करके इसे साइड पर ढक कर आप रख दें या फिर आप फ्रिज में भी रख सकते हैं आधे घंटे के लिए। चलिए अब दूसरा मैरिनेशन बना लेते हैं। एक प्याले के अंदर या बड़े से बर्तन के अंदर हंड्रेड ग्राम्स दही डाल दीजिए, गाढ़ी दही, एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, एक अंडा फोड़कर डाल दीजिए, एक छोटा चाय का चम्मच सफ़ेद मिर्चों का पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच जो हरी इलायची है उसको मैंने सिर्फ पीस लिया था उसका पाउडर डाल रही हूँ, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई कोतमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच नमक, दो टेबलस्पून भरकर कॉर्नस्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर डाल दीजिए और चार टेबलस्पून मलाई डाल दीजिए। मैंने बाजार के लिए आप फ्रेश भी ले सकते हैं। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और आधा घंटा वैसे चिकन को हो चुका है तो मैं अब वो जो चिकन है ये मिक्सचर के अंदर डाल देती हूँ और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। और जब मिक्स हो जाए तो ढक कर मैरिनेट करने फ्रिज के अंदर एक दो घंटा या तब तक आप जब तक आपके पास समय हो तब तक के लिए रख दीजिएगा। आप चाहें तो रात भर के लिए भी रख सकते हैं, नेक्स्ट दिन आप बना सकते हैं, लेकिन ढक कर रखिएगा। मुझे नमक थोड़ा कम लगा तो मैंने यहाँ पर है ना वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच वो जो काला नमक आता है ना वो डालकर मिक्स कर लिया और इसे ढककर मैं मैरिनेट करने रख देती हूँ। चलिए दो घंटे हो चुके हैं मैरिनेट करके। तो यहाँ पर मैं नॉन स्टिक कढ़ाई ले रही हूँ, आप फ्राई पैन भी ले सकते हैं। दो टेबल स्पून भरकर बटर यानी कि मक्खन डालिए, थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और थोड़ा मेल्ट हो जाए फास्ट आंच पर तो ये जो चिकन हमने मैरिनेट करके रखी है सारी मसाले के साथ डाल दीजिए अच्छे से और इसे एक मिनट तक फास्ट आंच पर फ्राई होने दें। जब एक मिनट हो जाए एक बार चला लीजिएगा। जब एक मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए स्लो आंच और ढक कर तकरीबन स्लो आंच पर 30 मिनट तक पकने दीजिए। जब आप 30 मिनट पका रहे हैं, मतलब हर 10 मिनट के बाद इसे उलट-पलट कीजिएगा, तो मतलब तीन बार, दो तीन बार आप बीच में उलट-पलट कर दीजिएगा इस रेसिपी के अंदर। पूरे 30 मिनट नहीं हुए, बट मैंने क्या किया, 27-28 मिनट पे खोल लिया है और आप देख सकते हैं चिकन अच्छे से गल चुकी है। तो चूल्हा फास्ट आंच कर दीजिए और हल्का सा ये जो पानी, जो ग्रेवी लग रहा है आपको, तो वो सुखा लीजिए, थोड़ा थिक हो जाए। अब यहाँ ये है कि ये जो ग्रेवी है बहुत ही लजीज और बहुत ही टेस्टी है, तो वो आपके हिसाब से आप सुखाइएगा। आप चाहे तो सुखाना नहीं है तो भी मत सुखाइएगा। फास्ट आंच पर थोड़ा सा उसे आधे मिनट तक पका लेने के बाद बंद कर दीजिएगा। मैं ज़्यादा नहीं सुखा रही हूँ, मैं भी थोड़ा ही सुखा रही हूँ। तो कुछ देर बाद मैं इसका चूल्हा कर देती हूँ बंद। ये देखिए हो चुकी है, हल्की देख सकते हैं आप, थोड़ी सी सूख चुकी है। पर आप चाहें इससे ज़्यादा ग्रेवी रखना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप रख सकते हैं, क्योंकि ग्रेवी का भी बहुत अच्छा टेस्ट है। हाँ, तो चलिए यहाँ पर मैं चूल्हा कर देती हूँ बंद और हल्की सी मुझे ठंडी हो जाए, हल्की हाँ कि मैं पकड़ सकूँ ना, नहीं तो बहुत गर्म होती है तो पकड़ाती भी नहीं है। मैं क्या कर रही हूँ, हल्का हल्का ये जो मसाला लगा हुआ है ना, ये मैं चिकन के ऊपर लगा लगा के प्लेट के ऊपर रखते जा रही हूँ इस तरीके से साइड पर। तो आप देख सकते हैं अभी भी थोड़ी सी ये जो ग्रेवी है अंदर रखी है मैंने, वो मैंने जानबूझकर रखी है सो that बाद में जब हम पूरा ग्रिल कर लें और जब फाइनल प्रेजेंटेशन और जब खाने का टाइम सर्विंग का आए, तब हम ये ग्रेवी को गर्म कर कर इससे ऊपर से डाल कर लगा के खाएंगे तो बहुत ही डिलिशियस लगेगी, बहुत मज़ा आएगा। चलिए मैं थोड़ी थोड़ी और ऊपर से लगा रही हूँ। अब हमारी Malai Chicken Tangdi Kabab को चिमटे की मदद से गैस के ऊपर इस तरीके से डायरेक्टली ग्रिल कर लीजिए, ये एक तरीका है, और इसे साइड पर रख दीजिए, या फिर जो ग्रिलिंग प्लेट आती है उसके ऊपर तीन चार एक साथ रखिए हमारी chicken malai tangdi kabab को और उलट पलट करते हुए इसे ग्रिलिंग स्पॉट्स दे दीजिए और इसे साइड पर प्लेट के ऊपर रखते जाइए इस तरीके से। अब जो कढ़ाई में रखी हुई ग्रेवी है उसे मैंने थोड़ा स्लो पर रख दिया था कि गर्म हो जाए। अब उस ग्रेवी को आप इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा लगाते जाएं तो बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आएगा, मज़ा आ जाएगा आपको, एकदम सूखी-सूखी नहीं लगेगी। थोड़ी सी प्याज रख दीजिए गोल काटी हुई, थोड़ा सा कोथमीर यानी कि हरा धनिया डालिए और मैंने थोड़ा सा मक्खन है ना गरम करके इसके ऊपर ड्रिजल कर दिया है। और ये रही हमारी चटनी हरी वाली, जो दही वाली आती है। और ये बन गए हमारे बढ़िया से मज़ेदार से बाजार से बेहतर, माशाल्लाह खूबसूरत तो दिख ही रहे हैं लेकिन टेस्ट में भी बेहतर है Malai Chicken Tangdi Kabab. Tandoori और tangdi kabab की रेसिपीज मैंने मेरे चैनल पर अपलोड की है, लिंक्स डिस्क्रिप्शन के अंदर है, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए इस वाले वीडियो को, उससे ज़्यादा अच्छी लगे अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।